नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का sanskriti IAS YouTube channel पे स्वागत करता हूं। अभी हम लोग वीडियो में बात करने वाले हैं मुस्लिम महिलाओं के लिए मेंटेनेंस के बारे में। ऐसी मुस्लिम महिलाएं जिनका तलाक हो जाता है, तलाक के बाद उन्हें किस प्रकार से गुजारा भत्ता मिलेगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है कि हमारे देश में यह कानून है जो कहता है कि अगर पति पत्नी आपस में तलाक देते हैं तो पति की जिम्मेदारी होगी कि वह अपनी बीवी को, मतलब जो एक्स हो गई हैं अब, अपनी पूर्व पत्नी को वह गुजारा भत्ता के रूप में कुछ राशि ज़रूर दे, जिससे कि छोटे मोटे खर्चे पूरे होते रहें। लेकिन यह स्थिति आप लोग को याद रखनी है कि तब लागू होगी जब जो पत्नी है उसके पास इनकम का कोई सोर्स नहीं है, कहीं से वह पैसे नहीं प्राप्त कर सकती, तो उस स्थिति में पति की जिम्मेदारी है कि आप चीज़ों को मेंटेन रखें, या तो जब तक उसकी दोबारा शादी नहीं हो जाती या फिर उसके पास कोई अच्छा खासा इनकम का सोर्स नहीं हो जाता, तब तक आपको चीज़ें मेंटेन करनी होगी। लेकिन क्या हुआ कि एक मुस्लिम व्यक्ति था, उसने अपनी पत्नी को तलाक तो दे दिया था। तलाक देने के बाद मामला अलग अलग कोर्ट में घूम रहा था। घूमते घूमते मामला पहुंच गया Telangana High Court के अंदर। Telangana High Court ने व्यक्ति को ऑर्डर दिया कि देखिए ज़रूरी है कि आप कुछ ना कुछ राशि इनको दें मेंटेनेंस के रूप में, तो हम दस हज़ार रुपये निर्धारित करते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, आपको सिर्फ महीने में दस हज़ार रुपये देने हैं अपनी पूर्व पत्नी को और व्यवस्था ठीक ठाक चलती रहेगी। लेकिन जो इनके पति थे वह पहुंच गए हैं अब Supreme Court, और Supreme Court पहुंच करके इन्होंने कह दिया कि जी मैं नहीं दूंगा, ये मना कर रहे हैं, कह रहे हैं कि मैं किसी प्रकार से मेंटेनेंस नहीं देने वाला हूं अपनी बीवी को। क्यों? क्योंकि कह रहे हैं कि जो केस चल रहा है वह केस अलग चल रहा है, हम लोग की मान्यताएं अलग हैं। दरअसल हमारे देश में दो प्रकार के कानून होते हैं, एक होते हैं धर्मनिरपेक्ष और दूसरे होते हैं विशेष तौर पर मुस्लिम समुदाय के लिए। हमारे पास जो धर्मनिरपेक्ष कानून है जो बात करता है मेंटेनेंस की, वह है CrPC. उसके तहत बातें की गई हैं कि कैसे कैसे कोई एक महिला तलाक के बाद में मेंटेनेंस का दावा कर सकती है। लेकिन मुस्लिम समुदाय के लिए एक विशेष कानून 1986 में बना दिया गया था और सारी व्यवस्था उसके अकॉर्डिंग चलती है। अब यह जो केस था यह केस है CrPC के तहत रजिस्टर्ड। तो जो शौहर साहब थे इनके वह कह रहे हैं कि 1986 वाले कानून के तहत मामला चलना चाहिए क्योंकि हम तो शुरुआत से उसके अकॉर्डिंग ही मैनेज कर रहे हैं। अब काफ़ी सारा विवाद हो गया और बहुत सारे मामले शामिल हो गए हैं। Supreme Court खुद सोच रहा है कि किसके तहत क्या क्या काम होना चाहिए, किसको हम लोग को ध्यान में रखना चाहिए, किसको नहीं रखना चाहिए, कैसे कैसे निर्णय लेने चाहिए। इसके अलावा और भी कई मामले अंतर्निहित हैं जिसको समझना जानना जरूरी है। हर एक चीज़ पर नजर डालेंगे, लेकिन ज़रूरी है उससे पहले कि आप लोग देख लें एक प्रश्न, कुछ इस प्रकार का एक प्रश्न आपसे प्री में पूछा जा सकता है। तो यदि चीज़ें पहले ही पता है तो बस कुछ नहीं, आंसर कमेंट कर दीजिए, नहीं पता तो वीडियो को अंत तक देखिए, हर एक चीज़ आप जान जाएंगे। वहीं अपने नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा ताकि आने वाले परीक्षा में कहीं पे भी चीज़ें कुछ पूछी जाए तो आप लोग आराम से लिख सकें मेंस एग्जामिनेशन के अंदर। चलिए मामला समझते हैं दरअसल क्या हुआ। पति पत्नी थे, 2019 में हैदराबाद में एक पारिवारिक अदालत में इन्होंने अपील की। किसने की थी? पत्नी ने की थी। क्यों? क्योंकि पत्नी को ट्रिपल तलाक दे दिया गया था, मुँह से बोल करके तलाक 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 दिया और पति पत्नी दोनों अलग हो गए। तो पत्नी पहुंच गए हैदराबाद में एक पारिवारिक न्यायालय के पास। पारिवारिक न्यायालय से गुहार लगाई कि देखिए जी मैं अपना जीवन यापन कैसे करूं, मेरे पति ने तो मुझे तलाक दे दिया है, अब मेरे पास कोई सोर्स नहीं है, मेरे को दिक्कतें हो रही हैं जीवन में, आप कुछ मदद कीजिए।
ट्रिपल तलाक का मामला था, केस दर्ज होता है CrPC section 125 के तहत। पारिवारिक न्यायालय जो है पूरे मामले की सुनवाई करता है और कहता है कि जी बहुत गलत हुआ है, अब आपको मेंटेनेंस तो देना पड़ेगा क्योंकि आपकी जो धर्म पत्नी थी पहले, अब उनके पास में कोई इनकम का सोर्स नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आप अपनी पूर्व बेगम को पचास हजार रुपये मासिक देंगे, ये चीज़ आपको करनी होगी। अब यहाँ पर क्या हुआ कि व्यक्ति ने चीज़ों को देखा जाना समझा, तो व्यक्ति ने साफ मना कर दिया उसका कि जी हम नहीं करेंगे। नहीं करेंगे क्यों? इन्होंने कहा कि पहले ही मैं मुस्लिम महिला अधिनियम 1986 के तहत पंद्रह हजार रुपये दे चुका हूं इद्दत के लिए। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इद्दत क्या होता है। देखो, इद्दत ना एक रिवाज होता है, एक रस्म होती है जो पूरी की जाती है मुस्लिम समुदाय में। अगर मान लीजिए कि शौहर का देहांत हो गया, इंतकाल हो गया, या फिर आपको तलाक दे दिया गया, तो उसके बाद एक पीरियड ऐसा रहेगा जिसमें आप ना शादी करेंगे और ना ही कुछ और करेंगे, तो उस पीरियड को इद्दत कहा जाता है। तो जो शौहर साहब थे इनके, उन्होंने कहा कि मैं इद्दत के समय को पूरा करने के लिए पहले ही पंद्रह हज़ार रुपये दे चुका हूँ, अब जो भी चीज़ें होंगी वह इद्दत के बाद होंगी। और हमारी जो व्यवस्था है वह चल रही है मुस्लिम महिला अधिनियम 1986 के तहत, हम इसको मानते हुए चल रहे हैं, CrPC को हम नहीं ध्यान रखते। तो CrPC के तहत जो भी चीज़ें हो रही है ये भी हमारे लिए ठीक नहीं है, इनको भी हम नहीं स्वीकारेंगे। इन्होंने क्या किया कि उसके बाद फिर मामले को आगे बढ़ाया और मामला पहुंचता है जून 2023 में हैदराबाद में फिर एक पारिवारिक अदालत में। यहाँ पर पत्नी को कह दिया जाता है कि ठीक है, आप परेशान मत होइए, आपको बीस हज़ार रुपये अंतरिम गुजारा भत्ता के रूप में मिलेगा। अंतरिम गुजारा भत्ता मतलब ये है कि ये भी जब तक केस चलेगा तब तक अंतरिम रहेगा, बाकी फिर बाद में मामला फाइनल कर दिया जाएगा और स्थायी गुजारा भत्ता आपको दिया जाएगा। तो जितने दिन तक केस चलता है डाइवोर्स का, अंतरिम गुजारे भत्ते की स्थिति वहां पर होती है, उसके बाद में स्थायी गुजारे भत्ते की व्यवस्था कर दी जाती है कि इतना इतना मिलता रहेगा। यहाँ पर बीस हज़ार कर दिया गया। मामला अब फैमिली कोर्ट से ऊपर उठा और पहुंच जाता है Telangana High Court में। फिर इनके पतिदेव हैं, मतलब जो शौहर थे, वही आकर यहाँ पर अपील करते हैं और कहते हैं कि मामला बड़ा गड़बड़ है, ये काफ़ी ज़्यादा पैसा मांग रहे हैं। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, तुम परेशान मत हो, और दिसंबर 2023 में कह दिया गया कि मात्र दस हज़ार रुपये दे दिया करो, ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, दस हज़ार रुपये तो दे सकते हो, दस हज़ार रुपये दे दिया करो। अब व्यक्ति यह भी नहीं मानना है। अब व्यक्ति बढ़ गया है कि देखो केस चल रहा है CrPC के तहत और हम मानते हैं मुस्लिम महिला अधिनियम 1986 को, जो भी चीज़ें होंगी इसके तहत होंगी, इसके अकॉर्डिंग होगी तो हम मानेंगे, वरना हम नहीं मानेंगे। अब यह मामला उठ करके हम देखते हैं कि तेलंगाना उच्च न्यायालय ने जो कहा था कि दस हज़ार रुपये देने होंगे, उसके बाद में अब इसके अगेंस्ट पहुंच गया है Supreme Court. एक याचिका प्रस्तुत कर दी गई है। याचिका में साफ साफ कहा गया है कि तलाकशुदा मुस्लिम महिला जो होगी वह CrPC की धारा 125 के तहत भरण पोषण की मांग नहीं कर सकती। जो याचिका लगाई है इस पुरुष ने, उसने खुद ये बात प्रस्तुत की है। उसने कहा जब हमारे पास कानून है मुस्लिम महिला तलाक पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 1986, तो उसके अकॉर्डिंग कार्यक्रम होना चाहिए। वहीं शुरुआती कार्रवाई जो थी वह पारिवारिक अदालत से हुई थी। पारिवारिक अदालत को हम लोग नहीं मानते क्योंकि हमारे जो निर्णय होते हैं यह ग्रेड वन के मजिस्ट्रेट के द्वारा लिए जाने चाहिए। यहाँ पर चीज़ें नहीं चल सकती, हम इसको भी इस रूप में एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इसके साथ साथ अब जब ये बात सारी की सारी पहुंची तो व्यक्ति ने मना कर दिया कि देखो मैं नहीं दूंगा, आप आगे के देख लीजिए कार्रवाई जो भी होगी वो सब चीज़ें अलग है, लेकिन मैं नहीं दे सकता चीज़ें, मेरे को मेरे धर्म जो है वह इजाज़त नहीं देता इस सब की। चलो जी, चीज़ें हुई सारी की सारी। अब न्यायालय यहाँ पर सोच में पड़ गया है सबसे पहली बात कि क्या किया जाए, क्योंकि एक विवाद हो गया है यहाँ पर। विवाद यहाँ पर जो बना है वह कहता है कि अब हम CrPC की धारा 125 को वरीयता दें या फिर Muslim Personal Law को वरीयता दें।
क्योंकि CrPC की धारा 125 तो यूनिवर्सल लॉ है हमारे देश का, सबके लिए बनी हुई है, सेम कॉमन ये है एक्ट है, है ना। अब जब सेम कॉमन एक्ट है, सबके लिए सेम सेक्शन है, धर्मनिरपेक्ष रूप से हम सभी की सुनवाई कर लेते हैं इसमें। अब यहाँ पर व्यक्ति मना कर रहा है इसको नहीं प्रायोरिटी दी जानी चाहिए, इसको दी जानी चाहिए। जो हमारे मुस्लिमों के अलग अलग पर्सनल लॉ बने हुए हैं उनको ही प्रायोरिटाइज किया जाए, क्योंकि ये चीज़ों को नहीं समझते। जैसे कि CrPC वगैरह है, इनको नहीं पता कि हमारे यहाँ मेहर की रकम भी चलती है। पहले जब शादी होती है तो एक मेहर की रकम का निर्धारण किया जाता है, मेहर की रकम अदा की जाती है वगैरह वगैरह, बाकी चीज़ें भी हमारे यहाँ पर हमारे कानून के अकॉर्डिंग ही निर्धारित होती है। तो इसलिए चीज़ें इसके अकॉर्डिंग हम लोग नहीं कर सकते। जब विवाद उठा और यहाँ पर न्यायपालिका खुद सोच में पड़ गई कि CrPC को प्रायोरिटाइज किया जाए Muslim Personal Law को, तो फिर हमारे एक न्यायमूर्ति हैं वी वी नागरत्ना, इनकी पीठ जो थी इन्होंने एक वकील को न्याय मित्र अब नियुक्त कर दिया है जिनका नाम है गौरव अग्रवाल। वरिष्ठ वकील गौरव अग्रवाल को कहा है कि आप इस मामले में बनेंगे न्याय मित्र, अब आपकी जिम्मेदारी है कि आप चीज़ों को जाने समझे, खोज करें और बाद में हमारे सामने प्रस्तुत करें कि आगे किया क्या जाए। ये चीज़ें आपके पास हो जाएगी, आप न्याय मित्र हैं और चीज़ों को देखने आने की जिम्मेदारी आपको अब सौंप दी जाती है। तो विवाद खत्म नहीं हुआ, लेकिन विवाद काफ़ी गहरा गया है कि धर्मनिरपेक्ष कानून को प्रायोरिटाइज किया जाना चाहिए या फिर समुदाय विशेष के। क्या कहते हैं आप लोग, किस कानून की व्यवस्था होनी चाहिए और हमारे देश के कानून किस प्रकार से होनी चाहिए, किस प्रकार से व्यवस्था चलनी चाहिए, आप लोग का क्या मानना है? वहीं अगर हम लोग आगे चलते हैं, चीज़ों को समझते हैं, तो हमें पता लगता है CrPC धारा 125 के बारे में बार बार मेंशन हो रहा है। व्यक्ति नहीं मानना चाहता कि इसमें क्या भी चीज़ें लिखी हुई हैं उसको हम एक्सेप्ट करें, लेकिन हम लोग पढ़ते हैं फिर भी। तो देखिए, जो CrPC section 125 है, इसमें सिर्फ इतनी बात कही गई है कि एक पुरुष जो शादीशुदा है, अगर वह किसी भी कारण से अपनी पत्नी से अलग हो जाता है, तो देखिए ऐसी स्थिति में ज़रूरी है कि अगर उसकी पत्नी के पास अपना भरण पोषण करने के लिए, जीवन यापन करने के लिए कोई भी व्यवस्था नहीं है, कोई भी सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, तो पति की जिम्मेदारी है कि आप उसको कुछ अमाउंट प्रोवाइड करेंगे। हालांकि अमाउंट प्रोवाइड करने के लिए अब तक कोई भी फॉर्मूला नहीं बनाया गया। ऐसा नहीं कि मतलब कोई फास्ट ट्रैक फॉर्मूला है, कोई सिस्टम बना हुआ उसको फॉलो करते हुए कह दिया जाता है कि इतने पैसे देने, नहीं, चीज़ों को देखते हुए मद्देनजर रखते हुए ही अंतिम फैसला लिया जाता है। ऐसा हो कि मान लीजिए व्यक्ति कमाता ही पच्चीस हज़ार रुपये हो, अब पच्चीस हज़ार महीने की वो कमाता है, उससे आप कह दे रहे हैं कि जी आपको पचास हज़ार रुपये ही देने हैं चाहे जो हो जाए, तो व्यक्ति दे पाएगा नहीं। तो इसको लेकर के कोई भी अब तक स्टेट फॉर्मूला नहीं है, लेकिन चीज़ों को, परिस्थितियों को समझते हुए ही निर्णय ले लिया जाता है। इसमें एक खास बात यह भी है कि सिर्फ आपकी तलाकशुदा पत्नी के लिए ही व्यवस्था नहीं करता, इसमें व्यवस्था की गई है आपकी जब विवाह था उससे जो उत्पन्न हुए हैं बच्चे, पुत्र हैं पुत्री हैं जो भी हैं, उनके लिए भी व्यवस्था करता है। पुत्री के लिए कहता है कि विवाह होने तक आपको देना पड़ेगा, पुत्र के लिए कहता है कि वयस्क होने तक देना पड़ेगा। वहीं इसके अलावा माता पिता भी हैं, अगर वो भी चाहते हैं कि उनके लिए भी गुजारे भत्ते की व्यवस्था की जाए तो देखिए वह भी अपील करेंगे तो CrPC section 125 के तहत ही केस दर्ज होगा। ये भी यहाँ पर क्लियर किया हुआ है। चीज़ें क्लियर। पत्नी को कब तक गुजारा भत्ता देना? अगर पत्नी दोबारा शादी नहीं कर रही है तब तक आपको गुजारा भत्ता देना होगा। यदि वह विवाह कर लेती है किसी और व्यक्ति से तो उस स्थिति में आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा गुजारा भत्ता देने के लिए, आपके झंझट जो है वह वहाँ खत्म हो जाएगा। चीज़ें क्लियर है इतनी। तो यह बात की गई है CrPC section 125 में। बार बार हम लोग बात कर रहे हैं मुस्लिम महिला तलाक पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 1986 की। एक बार जरा इसको भी समझ लेते हैं कि इसमें क्या क्या खास प्रावधान किए गए हैं, क्यों व्यक्ति इसके पीछे विशेष रूप से आकर्षित है।
पहली बात तो धर्म विशिष्ट कानून है, मुस्लिम महिलाओं के लिए विशेष तौर पर इसको बनाया गया है। एक मुस्लिम महिला तलाक के दौरान भरण पोषण का दावा करने की प्रक्रिया किस प्रकार से पालन करेगी, वह सभी चीज़ें यहाँ पर लिखित किया। वर्ष उन्नीस सौ पचासी में एक केस था, शाहबानो मामला, उसके बाद ही यह कानून पेश हुआ और उसके बाद से यह मान लिया गया था कि मुस्लिम महिलाएं जो भी तलाक होंगे आने वाले समय में, उस स्थिति में यही कानून लागू होगा, इसके अकॉर्डिंग ही चीज़ें चलेंगी। लेकिन मुस्लिम महिलाओं को उसके बाद यह कह दिया गया था कि ठीक है, क्योंकि शाहबानो जो केस था वह उसमें CrPC की धारा 125 के तहत गुजारा भत्ते की अनुमति मिली थी, तो लोग काफ़ी ज़्यादा इसमें अड़चनों में आ गए थे, चिंताएं व्यक्त की थी, तो कहा था कि हमारे लिए विशेष कानून बना दीजिए। तब जा करके हम देखते हैं कि उन्नीस सौ पचासी में मामले के बाद में विशेष कानून आ गया। कुछ खास प्रावधान इसमें कर लिए गए। कहा दिया गया कि धारा तीन के तहत कोई तलाकशुदा मुस्लिम महिला होगी तो अपने पूर्व पति से उचित और निष्पक्ष प्रावधान के माध्यम से वह भरण पोषण की हकदार होगी, यानी कि न्यायालय फैसला करेगा कि क्या क्या चीज़ें आपके लिए मैनेज की जाए। लेकिन उस स्थिति में पहली शर्त तो यह है कि आपने पुनर्विवाह नहीं किया हो, जैसा कि हमने वहाँ देखा था, सेम यही है CrPC वाला कि अगर आप दोबारा शादी कर लेंगे तो जिम्मेदारी आपकी डाइवर्ट हो जाएगी, दूसरे व्यक्ति पर आ जाएगी, तो विवाह नहीं कर रहे तब तक जो पुराना शौहर है वह ही जिम्मेदारियाँ संभालेगा। शादी के समय या उसके बाद सहमत जो मेहर की रकम होगी वह रकम भी आपको देनी होगी। यह बातें भी इसी कानून के तहत की गई है। आपको बताया था मैंने मेहर को लेकर के इनमें चीज़ें होती हैं, विवाह के समय ही चीज़ें निर्धारित कर दी जाती हैं। एक मूवी है इसके पीछे, अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी लगेगी चीज़ें, हो सकता है आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने देखी भी हो। सनम बेवफा नाम है मूवी का। मूवी के अंदर शादी होती है, काफ़ी अच्छी चीज़ें होती है, लेकिन वहाँ पर जो लड़की का पिता होता है वह वहाँ पे डिमांड कर देता है और काफ़ी ज़्यादा बड़ी डिमांड कर देता है। तो जो लड़के का पिता होता है डैनी, है ना, उसको लगता है कि मेरा अपमान हुआ है, तो चीज़ें बहुत ज़्यादा गड़बड़ा जाती है। जिस घर में शादी होती है आपस में लोग एक संबंध बनाते हैं पारिवारिक, बाद में जानी दुश्मनी हो जाती है और बहुत लोग मरते हैं इसके अंदर। उसके बाद में तो वहाँ पे मेहर का एक अच्छी खासी भूमिका दिखाई गई है कि क्या क्या स्थितियाँ हो सकती हैं, यदि चीज़ें विपरीत भी चली जाएँ तो। मूवी सब लोग देखते हैं पर सीखते भी रहा कीजिए मूवी से, काफ़ी सारी चीज़ें सीखने जानने समझने को मिलती हैं, पता चलता है कि हाँ ये ये चीज़ें ऐसे ऐसे होती हैं। हर मूवी कुछ ना कुछ हमें ज़रूर सिखाती है। तो सहमत मेहर के बराबर जो भी राशि होगी, चाहे आप इसको सामान के रूप में, जेवर के रूप में या फिर आप प्रॉपर्टी के रूप में, धन के रूप में, किसी भी रूप में आप दे सकते हैं, यह भी यहाँ पर मेंशन होता है। इसके अलावा एक और कानून है हमारे देश में, हिंदू विवाह अधिनियम 1955, इसमें भी इस प्रकार की कुछ व्यवस्था की गई है, लेकिन व्यवस्था को लेकर के कोई भी खास विशेष या अलग प्रावधान नहीं है। सब बातें वही हैं कि क्षतिपूर्ति है, गुजारा भत्ता देना है, यदि आपके पास इनकम का सोर्स नहीं है उस स्थिति में ही देना है, दोबारा शादी नहीं होती उस स्थिति में ही देना है, यह सभी चीज़ें यहाँ मेंशन है। इसकी धारा 24 और धारा 25 इस मामले में अपने आप में काफ़ी ज़्यादा खास है। अंतरिम गुजारा भत्ता, स्थायी गुजारा भत्ता सबके लिए यह व्यवस्था करते हैं अगर आपके पास इनकम का सोर्स नहीं हो उस स्थिति में। ठीक है, चीज़ें क्लियर हैं आप लोग को यहाँ पर। तो इस प्रकार से यह तीसरा कानून है जो हम देख रहे हैं इस कानून के बारे में, इस स्थिति के मामले में। ठीक है, तो चीज़ें उम्मीद करता हूँ क्लियर हुई होगी। कि आपको क्या लगता है किस कानून को प्रायोरिटाइज किया जाना चाहिए और हमारे देश के जो कानून है वह धर्मनिरपेक्ष होने चाहिए या फिर धर्म विशेष को प्राथमिकता देने वाले होने चाहिए। अपने अपने इंटरेस्ट होते हैं, लेकिन हम लोग जिस प्रकार की परीक्षा दे रहे हैं, ज़रूरी है कि आप इस परीक्षा के अंदर कुछ खास मूल्यों का पालन अवश्य करें। ये चीज़ें आप लोग को ध्यान रखनी है। एक प्रश्न जो आप लोग को शुरुआत में दिखाया था वह कुछ इस प्रकार का था। अब इसका आप लोग आंसर कमेंट कर सकते हैं, तो जल्दी से आंसर भी कमेंट कर दीजिए। मेंस के नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा और हाँ, चीज़ें पसंद आई तो बाकी साथियों तक शेयर ज़रूर करना है। वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना है। आपको आंसर भी चाहिए होगा तो देखिए आप लोग की स्क्रीन पर है। उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें यहाँ भी ठीक रही होंगी, आपका आंसर अच्छा होगा। हम लोग अगली वीडियो में मिलते हैं कुछ नई बातों के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.